तो चलिए अब ये फाइनल हो गया कि shahabuddin का परिवार tejashwi yadav के साथ खड़ा नहीं रहने वाला है। आज siwan में जनविश्वास यात्रा जो है वो पहुंची हुई थी और जनविश्वास यात्रा को संबोधित कर रहे थे tejashwi yadav, लेकिन मंच पर shahabuddin के परिवार का एक भी सदस्य दिखाई नहीं दे रहा था। ना ही shahabuddin के बेटे ओसामा और ना ही shahabuddin की पत्नी hena shahab, कोई नजर नहीं आ रहा था। और अब ये कयास लगाया गया कि मुसलमान राजद से नाराज हो गए हैं। देखिए, लगातार ये बातें कही जा रही थी कि tejashwi yadav देर रात shahabuddin के परिवार से मुलाकात करेंगे, मनाएंगे और अगले दिन मंच पर लेकर आएंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। tejashwi yadav ने भी मोहम्मद shahabuddin के परिवार को इग्नोर कर दिया और अब शायद राजद को इससे बड़ा झटका लगने वाला है। लगभग दर्जन भर सीट ऐसी हैं जहां पर मुसलमान निर्णायक भूमिका में रहते हैं, वो तय करते हैं कि किसको अपना वोट देना है। जैसे में siwan, siwan में खुद मुसलमान निर्णायक भूमिका में रहते हैं, 18% उनकी संख्या है, वही तय करते हैं कि सांसद अगला कौन होगा। यादव वोट नहीं कर पाते हैं, इसलिए Hina Shahab जो है वो सांसद नहीं बन पाती हैं, लेकिन वो 18% वोट राजद के पाले में नहीं जाएगा और जब नहीं जाएगा तो वहां पर राजद का कोई भी उम्मीदवार जीत नहीं पाएगा। तो ऐसे में एनडीए की सीट निकल जाएगी। उसके बाद आते हैं आपको किशनगंज, कटिहार, ऐसे कई लोकसभा क्षेत्र हैं जहां पर मुसलमान निर्णायक भूमिका में रहते हैं, वो तय करते हैं कि किसको सांसद बनाना है और किसको नहीं बनाना है। तो ऐसे में असदुद्दीन ओवैसी की एंट्री अब Bihar में हो जाएगी, क्योंकि मुसलमान देखेंगे ना तेजस्वी ना भाजपा, अब एक ही चारा है असदुद्दीन ओवैसी, यानी तेजस्वी जानबूझ के असदुद्दीन ओवैसी को Bihar में एंट्री करवा रहे हैं। तो देखिए, आज की जन विश्वास यात्रा में ये कयास लगाया जा रहा था कि Hena Shahab को मंच पर जगह tejashwi yadav देंगे, वो बुलाएंगे, मनाएंगे और जब मंच से हुंकार भरेंगे Hena Shahab तो पूरा राजद जो है वो एमवाई मय हो जाएगा, यानी यादव और मुसलमानों की फिर से जोड़ी दिखेगी। लेकिन tejashwi yadav ने ऐसा नहीं किया। मुसलमान अब नाराज हैं। आखिर किस तरह से तेजस्वी कह रहे हैं कि एमवाई की के साथ साथ बाप की भी पार्टी है, मतलब माई के साथ साथ बाप की भी पार्टी है, तो बाप की पार्टी तो रहेगी, लेकिन वाई के जगह पर एम जो बगल में है वो नजर नहीं आएगा। यानी मुसलमान और यादव की जो जोड़ी है, मुसलमान कट जाएंगे, सिर्फ यादव रह जाएंगे, तो वाई बाप की हो जाएगी, माई बाप नहीं, वाई बाप की पार्टी तेज-, tejashwi yadav की पार्टी जो है राजद, वो हो जाएगी, वो माई बाप की नहीं रहेगी, क्योंकि माई मतलब मुसलमान अब तेजस्वी से दूर होंगे। और सबसे बड़ा इसमें अगर आप देखेंगे तो siwan से लेकर छपरा तक जितने भी विधानसभा क्षेत्र आते हैं उन तमाम विधानसभा क्षेत्रों में मुसलमानों का योगदान बड़ा रहता है वोट करने पर, उनका वोट प्रतिशत अधिक है। और अगर मुसलमानों के जहन में ये बात चली जाएगी कि tejashwi yadav ने हमको इग्नोर किया है, हमारे नेता shahabuddin के परिवार को इग्नोर किया है, उसके बाद मुसलमान कभी भी tejashwi yadav के पार्टी राजद को वोट नहीं करेंगे। और अब आगे देखिए क्या होता है। बहरहाल इस खबर में इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहे The India Top.